गौरव भाटिया जी, पहला सवाल आपसे ही, जब जनता ही ये पूछे कि महंगाई की मार कब तक झेलेंगे, जब जनता ही पूछे कि रोजगार को लेकर सरकार क्या कर रही है, इस बयान का जस्टिफिकेशन भी आपके मुंह से समझना चाहेंगे कि डॉलर मजबूत हो रहा है लेकिन रुपया कमजोर नहीं हो रहा है, क्या मतलब था?
मैं दोनों बातों का उत्तर दूं। पहले तो देखिए, ये देश जानता है कि ईमानदार प्रधानमंत्री हैं और वो प्रधानमंत्री आज जब ये बड़ी घोषणा करते हैं, सभी युवाओं को पता चलता है कि पचहत्तर हजार नए रोजगार का सर्टिफिकेट दिया जाएगा और जून 2023 तक 10 लाख भर्ती और करी जाएंगी। और ये कब है? मैं तो बहुत खुश हूं कि आपने ये चर्चा आज रोजगार पे, पेट्रोल, डीजल, डॉलर, रुपी सब पे रखी है और मैं आंकड़ों के साथ आया हूं। सबसे पहले रोजगार की बात कर लेते हैं। जब से मोदी जी की सरकार आई है तो EPF data of 2021, 1.2 crore jobs have been created. एक करोड़ बीस लाख जॉब ईपीएफ डेटा कहता है नौकरी। साथ में मुद्रा योजना एक हमारी स्कीम है। रोजगार केवल ये नहीं होता कि नौकरी ही हो, रोजगार ये भी होता है कि सरकार मदद करे, आपको लोन भी दे और उससे आप जो है रोजगार का अवसर पाएं। तो 38 करोड़ जो है मुद्रा योजना के लोन दिए गए हैं। इसके अलावा सबसे अच्छी बात भारत की क्या है, आईएमएफ के चीफ बोलती हैं इन द ग्लोबल एरिना, पूरे विश्व में अगर कोई शाइनिंग इकोनॉमी है, चमकती हुई इकोनॉमी है, तो वो हमारे भारत की है। और ये बात मैं क्यों कहता हूं, ठीक है अभी बहुत कदम बढ़ाने हैं, सबको रोजगार मिले ये हमें सुनिश्चित करना है, लेकिन केंद्र सरकार के साथ साथ प्रदेश की भी सरकारें हैं। और मैं गुजरात के आंकड़े, उत्तर प्रदेश के आंकड़े लेके आया हूं और भी सरकारों के, लेकिन मैं एक बात कहूंगा, हर बात पे छाती पीटना और बिना इस बात का एहसास हुए कि आपकी क्या जिम्मेदारी है, यह भी एक बात है। दूसरी आपने बात करी, आपने कहा कि डॉलर और रुपी में ये क्या वक्तव्य है, मैं बता दूं। सबसे पहले तो देखिए, जब मार्च 2014 में हमारी सरकार आई, इकसठ पचास मई और मार्च के बीच में इकसठ पचास दाम था, ये सबसे ज्यादा गिरा था, और चौवालीस पचास था ये मई 2004 में था, तो करीब करीब 17 रुपए का फर्क आया था, गिरावट आई थी।
डॉलर वर्सेस ठीक है,
ये 38% है अंजना जी। और हमारे समय में कितना चेंज आया है, इकसठ पचास से बयासी अड़तीस, करीब करीब 21 रुपए का है ये चेंज इज 30%। और ये क्या दर्शाता है, दो परिस्थितियां विश्व में ऐसी हैं जो सिर्फ भारत नियंत्रित नहीं कर सकता। पहली कोविड की महामारी जिससे सारी अर्थव्यवस्थाओं पे फर्क पड़ा है, और दूसरी यूक्रेन और रूस का युद्ध है। इसके बावजूद, और ये जो आपने प्रश्न किया उसका उत्तर है, जब आपकी करेंसी है रुपी, ऐसा नहीं है कि सिर्फ डॉलर के साथ उसका एक्सचेंज रेट कैसा है इससे तय होगा कि रुपी बढ़ा है या घटा है।
बाकी करेंसीज भी वर्ल्ड में है जिनके साथ आपका ट्रेड हो रहा है। तो पहले छह महीने में 2022 के रुपी छह प्रतिशत गिरा था, यूरो 11 प्रतिशत छह परसेंट इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट गिरा है यूएसडी के बनस्पत, pound 13.2 percent, yen 19.2 percent Japanese currency. What does it show? ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि येन 19 प्रतिशत गिर रहा है डॉलर के कंपैरिजन में, आपकी करेंसी 6 प्रतिशत गिर रही है, तो बेहतर कर रही है और करेंसी से।
ठीक,
डॉलर की डिमांड क्यों बढ़ी है, मैं ये भी बता दूं, वहां पे इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ाए गए हैं। जब इंटरेस्ट रेट यूएस में बढ़ा है तो जो इन्वेस्टमेंट भारत आता था उसको यहां से खींच के वो अपनी कंट्री में डाल रहे हैं, जिससे कि आपका करेंसी एक्सचेंज हो रहा है। लेकिन लॉन्ग रन में एक बात याद रखिएगा, हमारी अर्थव्यवस्था जैसे आईएमएफ भी कह रहा है, बाकी वर्ल्ड एजेंसीज भी कह रही हैं, सबसे मजबूत है। और एक आंकड़ा और दे दूं, अगर 15 सेकंड और दे दे, ये महत्वपूर्ण है।
जल्दी से,
ये मेरे पास है कि वर्ल्ड इकोनॉमीज कैसा कर रही हैं पूरे विश्व की। गौरवान्वित होना चाहिए आपको कि जो एस्टिमेट है 2023 का और ये आईएमएफ का है, 6.1 परसेंट पे हम ग्रो करेंगे। चीन का उदाहरण ये देते हैं 4.1 परसेंट पे ग्रो करेगी। जर्मनी जो है वो minus zero point three percent, France zero point seven percent, Italy minus zero point two percent और यूनाइटेड स्टेट्स 1 परसेंट।
ठीक है।
कहां 1 परसेंट, कहां 6.1 परसेंट। ये दिखाता है फंडामेंटल्स हमारी इकोनॉमी के स्ट्रांग है और हमारे पास जो डिविडेंड है वो हमारे युवा है, हमारी मैन पावर है और इसीलिए लॉन्ग रन में भारत बहुत अच्छा करेगा।
ठीक।